नमस्कार मित्रों, कभी-कभी दिमाग में ये प्रश्न आता है कि हमारे जो सनातन में जो महीने हैं, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, इनका नामकरण कैसे किया गया होगा, अर्थात बारह महीनों के नाम। आश्चर्य की कोई बात नहीं है, इन बारह महीनों के नाम आकाश मंडल के नक्षत्रों में से बारह नक्षत्रों के नाम पर रखे गए हैं। जी हाँ, हमारे बारह महीनों के नाम बारह नक्षत्रों के नामों पर रखे गए हैं। जैसा कि आपको पता है, आकाश में स्थित तारा समूह, तारे होते हैं, स्टार्स होते हैं, उनका ग्रुप होता है। सो आकाश में स्थित तारा समूह को नक्षत्र कहते हैं। वैसे तो आकाश मंडल में अट्ठासी, अट्ठासी नक्षत्र हैं, किंतु चंद्र पथ पे सत्ताईस ही नक्षत्र आते हैं। चंद्रमा का अपना एक पाथ होता है, तो चंद्रमा जिस पथ से गुजरते हैं उस पर सत्ताईस नक्षत्र पड़ते हैं। सिर्फ सत्ताईस नक्षत्र है, ये पूर्ण सत्य नहीं है। नक्षत्रों की संख्या अट्ठासी है, अट्ठासी है, लेकिन चंद्रमा पर, चंद्र पथ पर सत्ताईस नक्षत्र माने गए हैं। सत्ताईस नक्षत्र तो आपको पता ही होगा, अश्विनी, भरणी, कृतिका, रोहिणी। और चूंकि चंद्रमा इन सत्ताईस नक्षत्रों से होकर के गुजरते हैं, इसलिए एक नक्षत्र मास सत्ताईस दिन का होता है। सो नक्षत्र मास, अभी तक हमने क्या पढ़ा था? सौर मास, चंद्र मास, यह है नक्षत्र मास। सो नक्षत्र मास क्या होता है? सत्ताईस दिन का होता है। क्यों होता है? क्योंकि चंद्रमा अपने जिस पथ से वो गुजरते हैं, परिक्रमा करते हैं, उस पथ पर सत्ताईस नक्षत्रों से हो करके वो पार करते हैं। जिन सत्ताईस नक्षत्रों से हो करके वो स्पर्श करके निकलते, उन्हीं सत्ताईस नक्षत्रों का इस पृथ्वी पटल के मनुष्यों पर प्रभाव पड़ता है। इसलिए हमें यह बताया जाता है कि आकाशमंडल में सत्ताईस नक्षत्र हैं, होते अट्ठासी है। तो सत्ताईस दिनों का नक्षत्र मास होता है।
सबसे बड़ी विचित्र बात क्या है कि पूर्णिमा की रात्रि में, पूर्णिमा होती है ना फुल मून, जिस समय चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं के साथ आकाश मंडल में विराजमान होते हैं, सो पूर्णिमा के दिन चंद्रमा जिस नक्षत्र में होते हैं, आई रिपीट इट, पूर्णिमा के दिन चंद्रमा जिस नक्षत्र में होते हैं उन नक्षत्रों के आधार पर उन महीनों का नामकरण हुआ है। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा जिस नक्षत्र में होंगे, सत्ताईस नक्षत्र है, किसी न किसी नक्षत्र में तो होंगे ना, तो पूर्णिमा के दिन चंद्रमा जिस नक्षत्र में होते हैं उसी आधार पर महीनों का नामकरण हुआ है। जैसे जब चंद्रमा चित्रा नक्षत्र में होंगे पूर्णिमा के दिन, जिस पूर्णिमा के दिन चंद्रमा चित्रा नक्षत्र में होते हैं उस मंथ का नाम चैत्र। विशाखा नक्षत्र में अगर चंद्रमा होंगे वैशाख। ज्येष्ठा नक्षत्र में अगर चंद्रमा होंगे ज्येष्ठ। पूर्वाखाड़ और उत्तराखाड़ नक्षत्र में अगर पूर्णिमा के दिन चंद्रमा होंगे आषाढ़। श्रवण नक्षत्र में अगर चंद्रमा होंगे पूर्णिमा के दिन श्रावण। जिस पूर्णिमा के दिन भाद्र चंद्रमा जो होते हैं भाद्रपद, पूर्व भाद्रपद और उत्तर भाद्रपद में होते हैं भाद्रपद। जिस पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अश्विनी नक्षत्र में होते हैं महीने का नाम अश्विन। जिस पूर्णिमा के दिन चंद्रमा कृतिका नक्षत्र में होते हैं कार्तिक। जिस पूर्णिमा के दिन चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में होते हैं मार्गशीर्ष। अगर चंद्रमा पुष्य नक्षत्र में होते हैं चंद्रमा पूर्णिमा के दिन पौष। अगर मघा नक्षत्र में चंद्रमा होते हैं पूर्णिमा के दिन माघ। पूर्वा फाल्गुनी और उत्तर फाल्गुनी में होते हैं अगर पूर्णिमा के दिन फाल्गुन। तो इस तरीके से बारह नक्षत्रों के नाम पर बारह महीनों का नामकरण हुआ है। बारह नक्षत्रों के नाम पर ही बारह महीनों का नामकरण हुआ है। तो क्या सिर्फ बारह नक्षत्रों से होकर के ही गुजरते हैं? नहीं जी, सत्ताईस नक्षत्रों से होकर के गुजरते हैं। और ये भी संभावना है कि कुछ समय तक एक नक्षत्र में रहे हों और कुछ समय दूसरे नक्षत्र में क्यों रहे हों, क्योंकि सत्ताईस नक्षत्र जो है ये चंद्रमा के पात हैं। तो इसको और क्लेरिफाई कर देते हैं।
पूर्णिमा की रात्रि में, पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अगर स्वाति और चित्रा और स्वाति नक्षत्रों में रहे, चैत्र मास का नाम दिया गया। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अगर विशाखा और अनुराधा नक्षत्रों में रहे, बैसाख नाम दिया गया। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अगर ज्येष्ठा या मूल नक्षत्र में रहे, ज्येष्ठ मास का नाम दिया गया। जिस पूर्णिमा के दिन चंद्रमा पूर्वाखाण उत्तराखाण में रहे हो, आषाढ़ का नाम दिया गया। जिस पूर्णिमा के दिन चंद्रमा श्रवण, धनिष्ठा, शतभिषा नक्षत्रों पे रहे हो, महीने का नाम श्रावण। जब चंद्रमा अपनी पूर्व पूर्ण कलाओं के साथ पूर्णिमा के दिन पूर्व भाद्रपद और उत्तर भाद्रपद में रहते हो तो भाद्रपद, भादों का महीना। उसके बाद चंद्रमा अगर पूर्णिमा के दिन रेवती, अश्विनी, भरणी में रहते हो, अश्विन मास। चंद्रमा अगर पूर्णिमा के दिन मृगशिरा और आद्रा में रहते हो, मार्गशीर्ष। चंद्रमा अगर पूर्णिमा के दिन पुनर्वसु और पुष्य नक्षत्र में रहते हो, पौष। चंद्रमा अगर पूर्णिमा के दिन श्लेषा और मघा नक्षत्र में रहते हो, माघ। और पूर्णिमा अगर चंद्रमा अगर पूर्णिमा के दिन पूर्व पूर्व फाल्गुनी और उत्तर फाल्गुनी और हस्त, इनमें से किसी एक नक्षत्र में रहते हो, फाल्गुन का महीना, उस महीने का नाम दे दिया गया। तो अभी आप आसानी से समझ गए होंगे कि सनातन में महीनों का नाम किस आधार पर किया गया है। हमारे जो पूर्वज थे वो महान ज्योतिषाचार्य थे, महान विदुष थे, विद, विद्वान थे वो। जितने भी नामकरण हुआ है वैज्ञानिक पद्धति से हुई है, एक तर्कसंगत तरीके से हुआ है। चंद्रमा 27 दिन तक 27 नक्षत्रों से होकर के गुजरते हैं और पूर्णिमा के दिन जिस नक्षत्र में चंद्रमा होते हैं उस नक्षत्र के अनुसार उस मास का नामकरण कर दिया गया। उम्मीद है आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।